सरोकार।
दिल्ली पहुंचे अमरिंदर सिंह, अपने पार्टी का आज विलय करेंगे। ओणम बम्पर लॉटरी में जीता 25 करोड़ का पहला इनाम, टैक्स कटने के बाद मिलेंगे 15.75 करोड़। ज्वाइंट मजिस्ट्रेट पद से ट्रेनिंग करने वाले अफसरों को मिलेगी नई तैनाती, 6 जिलों के सीडीओ भी बदले। ईडी ने आम आदमी पार्टी के विधायक दुर्गेश पाठक का फोन किया जब्त, शराब घोटाले में पूछताछ जारी। पहली बार वोट डालेंगे पाकिस्तान से आए शरणार्थी, पाकिस्तान से आए 5400 परिवारों को 67 साल बाद मिला जमीनी हक। नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की खबरों का, रुख करते हैं खबर की ओर। lucknow में विधानसभा की कार्यवाही से पहले बोले CM योगी ने संबोधन किया, जिसमें CM ने कहा कि आम जनता को शासन की योजनाओं का लाभ मिल रहा है। साथ ही CM ने कहा कि बाढ़ की आफत से निपटने के लिए SDRF का गठन किया गया। प्रदेश में कहीं भी अराजकता की जगह नहीं है। इसके साथ ही CM ने कहा कि महिला सुरक्षा पर सरकार ने पुख्ता कदम उठाया है। इस बार विधानसभा सत्र में एक दिन महिलाओं को समर्पित किया गया है।
प्रदेश के अंदर किसी भी आपदा से निपटने के लिए SDRF के गठन के साथ ही एसडीएमए के माध्यम से बेहतरीन प्रशिक्षण और आपदा में भी कम से कम जनधन की हानि हो, इस पर भी सरकार पूरी गंभीरता से कार्य कर रही है। बाढ़ और सूखा जैसे मुद्दे पर, अन्य महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा का एक माध्यम सदन है और सदन की इस कार्रवाई को बेहतरीन तरीके से संचालित करने के लिए और प्रत्येक मुद्दे पर चर्चा करने के लिए सरकार ने कल दलीय नेताओं की बैठक में भी इस बारे में बहुत स्पष्ट रूप से कहा है। मुझे विश्वास है कि मानसून सत्र सभी मान्य सदस्य इस मानसून सत्र में भाग लेकर के और निर्विघ्न कार्रवाई को संपादित करते हुए जनता से जुड़े हुए सार्थक मुद्दों पर चर्चा करेंगे। हमारे पीठासीन अधिकारियों ने विधानसभा में माननीय अध्यक्ष विधानसभा ने और विधान परिषद में माननीय सभापति विधान परिषद ने 22 सितंबर का दिन सभी महिला सदस्यों को महिला सशक्तिकरण में महिला सम्मान, सुरक्षा और स्वावलंबन के लिए डबल इंजन की सरकार के द्वारा क्या कदम उठाए गए हैं, आगे क्या अपेक्षाएं हैं, एक दिन केवल इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए रखा गया है।
lucknow में महंगाई, बेरोजगारी और कानून व्यवस्था के मुद्दे पर समाजवादी पार्टी ने पैदल मार्च निकाला, जिसमें पार्टी पदाधिकारियों के साथ साथ अखिलेश यादव खुद शामिल हुए। जानकारी के मुताबिक अखिलेश यादव पैदल मार्च करते हुए विधानसभा की तरफ से जा रहे थे, तभी पुलिस ने सपा के पैदल मार्च को बैरिकेडिंग लगाकर रोका, जिसके बाद सपा मुखिया सपा दफ्तर के सामने धरना प्रदर्शन पर बैठ गए और थोड़ी देर में प्रदर्शन को खत्म कर सपा दफ्तर के लिए रवाना हो गए।
जानवरों की जान गई है। अभी सरकार ने कोई मदद नहीं की, न उन जानवरों की देखभाल के लिए सरकार कुछ कर पाई है और लगातार महंगाई बढ़ा रही है सरकार। ये डबल इंजन की सरकार, जिसे मौका जनता ने उत्तर प्रदेश में भी दिया और दिल्ली में भी बहुमत मिल गया, लेकिन आप देखिए लगातार महंगाई बढ़ी है। इतनी महंगाई जो जनता को सामना करना पड़ा, जनता पिस गई है महंगाई में। और कानून व्यवस्था इतना कभी बर्बाद नहीं हुआ होगा, जहां भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है, जहां राहत मिलनी चाहिए थी जनता को, वहीं महंगाई हर चीज की हो गई है। कोई कल्पना नहीं कर सकता था कि भारत जैसा ग्रामीण देश में दूध पर, दही पर, घी पर जीएसटी लग जाएगी। और न केवल जीएसटी लगाई है, बल्कि खाने पीने की चीजें लगातार महंगी होती जा रही हैं। और जो इन्होंने सपने दिखाए थे नौकरी और रोजगार के, आज जो संसाधन सरकार को जुटाने चाहिए थे वो संसाधन नहीं जुटा पा रहे हैं। बड़े पैमाने पर बेरोजगारी बढ़ी है, रोजगार छीने जा रहे हैं। प्राइवेटाइजेशन कर करके जो संविधान ने अधिकार दिए पिछड़ों को, दलितों को, गरीब को, वो भी अधिकार छीने जा रहे हैं।
इस प्रस्तावित मार्च के बारे में मुझे ये अवगत कराना है कि इस संबंध में जिला प्रशासन को ना ही कोई सूचना दी गई थी, ना ही कोई अनुमति प्राप्त की गई थी। इसके बावजूद जनपदीय पुलिस द्वारा, lucknow पुलिस द्वारा समाजवादी पार्टी के माननीय नेताओं से निरंतर संपर्क किया गया, संवाद किया गया और प्रस्तावित जो रूट है उसके बारे में जो कठिनाइयां हैं उससे उनको अवगत कराया गया। जो प्रस्तावित रूट जो इस पैदल मार्च का था, उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो कठिनाई हमें दिखाई दी वो ये था कि इस मार्ग पर हाई सिक्योरिटी इंस्टॉलेशंस है, वहाँ पर संवैधानिक पदों पर जो व्यक्ति है उनके आवास है। इस प्रकार का जब मार्च होता है तो ये एक हमेशा अपॉर्चुनिटी रहती है असामाजिक तत्वों को उस मार्च की आड़ में वहाँ पर इन हाई सिक्योरिटी इंस्टॉलेशंस की सुरक्षा में कुछ ना कुछ खतरा पैदा करे।
गोंडा में ब्लॉक मुजहेना की ग्राम सभा रुद्रगढ़ नौसी में बारिश की वजह से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बता दें कि इलाके में सड़कें न होने की वजह से बरसात में लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। वहीं इस मामले में ग्रामीणों ने क्षेत्रीय विधायक विनय कुमार द्विवेदी को ज्ञापन सौंपा, जिसमें सड़कों सही कराने की और नई सड़कें बनवाने की मांग की गई है। रामपुर की जिला जेल इन दिनों अपनी बेहतर कार्यशैली व जेल अधीक्षक प्रशांत मौर्य की दूरगामी सोच के चलते सुर्खियां बटोरने में काफी अहम भूमिका अदा कर रहा है। बता दें कि पिछले दिनों यहां पर LED bulb, inverter, stabiliser, जरी जरदोजी, हैंडबैग के साथ साथ जैविक खाद बनाने का हुनर कैदियों को सिखाया गया। अब इस बेहतर कार्यशैली में एक और मील का पत्थर लगने वाला है, यानी जेल के कैदियों और बंदियों को गणित, अंग्रेजी विषय के साथ ही फ्रेंच भाषा की शिक्षा देना भी शुरू हो चुकी है।
प्राउड तो महसूस नहीं कर रही हूँ because ये मैंने मेरी एक बेसिक लैंग्वेज थी, क्योंकि मैं बिलोंग करती हूँ गोवा स्टेट से and for the purpose of work मैं रामपुर में हूँ। लास्ट 25 सालों के लिए मैं रामपुर में वाइट हॉल की फाउंडर मेंबर हूँ और मुझे ये प्रिविलेज, प्राइड से ज़्यादा एक प्रिविलेज लगी है कि मैं अपना एक सेल्फलेस टाइम दे पाऊँगी। ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा हो सकता है, कभी कभी ना भी हो पाए, लेकिन जितना मुझसे होता है मैं अपनी बेसिक नॉलेज जो है यहाँ के जेल इनमेट्स को देने के लिए बहुत पूरी कोशिश करूँगी।
जिला कारागार रामपुर में हम लोग बंदियों के कौशल विकास के लिए कई सारे कार्यक्रमों का संचालन कर रहे थे और जिसके तहत पहले इन्वर्टर और एलईडी बल्ब आदि का प्रशिक्षण दिया गया था और वो वर्तमान में भी अभी चल रहा है। और इसी कौशल विकास कार्यक्रम की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए जो बंदी ऐसे जो प्रबुद्ध हैं, जो जिनका बैकग्राउंड पढ़ा लिखा है, उनके लिए भी कुछ हम ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करवा पाएँ।
बलिया के चौक इलाके में पूजा सामग्री की दुकान में वन विभाग की टीम और पुलिस ने छापेमारी की। इस दौरान पुलिस को भारी मात्रा में बाघ की हड्डी, हिरण सिंह, बिल्लियों के खाल समेत कई जानवरों की हड्डियां बरामद की गई। फिलहाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर दुकानदार समेत पूरे स्टाफ को गिरफ्तार किया है। साथ ही आरोप के निशानदेही पर इस कारोबार से जुड़े कई और ठिकानों पर छापेमारी जारी है। अमेठी जनपद के मुसाफिर खाना तहसील क्षेत्र के रहने वाले एक 14 वर्षीय किशोर को स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी नाम की गंभीर बीमारी लग गई है, जिसका इलाज विदेश में मिलने वाले इंजेक्शन से संभव है, जिसकी कीमत 16 करोड़ रुपए है। आपको बता दें कि किशोर अनाथ है और बहुत ही गरीब परिवार से ताल्लुक रखता है। वहीं बीमारी की सूचना मिलते ही परिजनों ने क्षेत्रीय विधायक, सांसद, मुख्यमंत्री योगी और प्रधानमंत्री समेत सभी आम जनता से किशोर की जान बचाने के लिए योगदान करने की अपील की और मदद की गुहार लगाई है।
सर, करीब एक साल से इसकी बीमारी को हमें पता चला, तो इसकी हम जो है lucknow PGI में दिखाए। दिखाने के बाद डॉक्टर ने जांच लिखा। जांच लिखने के बाद जो है उसमें बीमारी का नाम पता हुआ, तो उन्होंने बताया कि इसका इलाज अपने भारत में अभी तक कोई निश्चित नहीं है, आप मुझसे संपर्क करते रहिएगा, मैं जो है जब कोई दवा यहाँ निश्चित होगी तो इसका उपचार किया जा सकता है, अन्यथा इसका उपचार अपने यहाँ नहीं है।
ये तो हमको भी परसों जानकारी हुई इस बीमारी का। अभी तो हम लोग अन्मय के ही बारे में सोच रहे थे कि ये बीमारी इतनी बड़ी हमने पहली बार सुना कि 16 करोड़ रुपए की धनराशि जुटाना सबके बस की बात नहीं होती है। और इस गरीब को आप देख रहे हैं कि मतलब इन्होंने तो किराना का छोटे सा परचून की दुकान चला के अपना जीवन यापन कर रही हैं दादी माँ, तो इनके लिए तो बहुत बड़ा संभव है। इतनी बड़ा जो है लाख 2 लाख की बात होती तो आदमी जो है उसके बारे में सोचता, लेकिन इतनी बड़ी धनराशि तो शायद जो है बिना सबके सहयोग से, बिना सबके उससे जो है संभव नहीं है।
हैं सुख में तो सभी साथी होते हैं, लेकिन दुख में कोई नहीं साथी होता। जी हाँ, आज हम बात करेंगे नारा अढ़नपुर के प्रिंस की, जो SMA जैसी बड़ी बीमारी से जूझ रहा है। ऐसे में अगर प्रिंस के परिवार की बात किया जाए तो प्रिंस के ऊपर से माँ बाप का साया हट गया है। अगर प्रिंस की बात मैं कहूँ तो प्रिंस का मात्र एक सहारा उनके बूढ़ी दादी और दादा हैं, जो कि एक गंभीर बीमारी से वो भी ग्रसित हैं। ऐसे में प्रिंस के आय का जरिया सिर्फ एक परचून की छोटी सी दुकान है। इस दुकान से कितनी जीविका शायद पूरी तरीके से चलना मुश्किल है, लेकिन जो 16 करोड़ का इंजेक्शन लगना है, SMA का इलाज भारत में तो हो सकता है, लेकिन जो इंजेक्शन आना है वो फॉरेन कंट्री से आएगा। अब देखने वाली बात ये होगी कि यहाँ पर कोई प्रतिनिधि, कोई नेता, विधायक या कोई संभ्रांत सामाजिक व्यक्ति ऐसे उनका साथ देता है या नहीं देता है। सोशल मीडिया के माध्यम से प्रिंस और प्रिंस के परिवार वालों ने गुहार लगाई है अमेठी सांसद से, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री से और मोदी जी से। अभी देखने वाली यह बात होगी कि कौन कितना सही साबित होता है और ऐसे में क्या उनकी मदद हो पाती है। प्रिंस अपने लिए एक नई जिंदगी जी सकता है या इसी बीमारी से जूझता हुआ रहेगा। Prime TV से अरविंद यादव की रिपोर्ट।
गाजियाबाद विजयनगर थाना इलाके में सिद्धार्थ विहार कट के पास से एक एम्बुलेंस बाइक सवार को टक्कर मार दी। इस हादसे में 3 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं पुलिस की टीम मौके पर पहुंचकर बाइक और एम्बुलेंस को रास्ते से हटाया और घायलों को आनन फानन में जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उनका इलाज चल रहा है। साथ ही पुलिस ने एम्बुलेंस चालक को हिरासत में ले लिया है और विधिक कार्रवाई की बात कही है।
3 लोग मृत अवस्था में आए हैं और 2 लोग घायल अवस्था में, जिनका इलाज चल रहा है।
एक छोटा बच्चा भी बताया जा रहा है।
हाँ, उनमें 2 जो घायल हैं उनमें एक बच्चा है 8-9 साल।
अब घायलों की क्या स्थिति है?
अब इलाज चल रहा है, उसके बाद जांचों के बाद पता चलेगा। प्रथम दृष्टि में तो सामान्य
अपना नाम और एक बार परिचय और बता दीजिए।
डॉक्टर डी के भाई।
ये पता नहीं है, अभी तो हमने भी देखा है एक्सीडेंट इतना बुरा हुआ हुआ है, पीछे से टक्कर मार रहा है,
ये तो पीछे से ही मारता आ रहा जी।
एम्बुलेंस वाला।
हाँ, पीछे मारता है।
एम्बुलेंस वाले ने मारी है।
अच्छा, कितने लोग घायल हुए हैं इसमें?
दो तो।
चार मर गए, चार मर गए।
घायल तो कोई नहीं हुआ भैया।
कितने मर गए?
चार,
4 मर गए। अच्छा, कितनी बाइकों की टक्कर हुई है?
दो या तीन बाइक, तीन बाइक। हाँ, वीडियो बनाओ ना।
और इस खबर में अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता प्रवीण हमारे साथ जुड़े हैं। प्रवीण, एम्बुलेंस ने बाइक सवार को टक्कर मार दी जिसमें 3 लोगों की मौत हो चुकी है।
देखिए, ये पूरा मामला गाजियाबाद के सिद्धार्थ विहार का है, विजयनगर के पास का, जो कि रात में एक एम्बुलेंस जो है नशे की हालत में, उसमें जो ड्राइवर था वो नशे की हालत में गाड़ी को अनियंत्रित तरीके से चला रहा था। हालांकि जो कुछ लोग वहां पर जो स्थानीय लोग थे, जो वहां के लोग रहने वाले हैं या जो वहां से सफर कर रहे थे, उनका यह भी कहना है कि ये जो एम्बुलेंस चालक है ये पहले से भी पीछे से कई लोगों को रौंदते हुए चला आ रहा था, उल्टी सीधी गाड़ी चला रहा था, नियंत्रण में नहीं था। तो कहीं ना कहीं जब इस गाड़ी वाले ने जैसे ही वो एक कट के तरफ मोड़ता है तो कहीं ना कहीं वो गाड़ी पूरी अनियंत्रित हो जाती है। वहीं पर दो बाइक सवार जो वहां से निकल रहे होते हैं उनको रौंदते हुए आगे निकल जाती है। हालांकि जो स्थानीय लोग हैं उन्होंने उस पूरी गाड़ी को, उस चालक को पकड़ लिया मौके पर और तुरंत पुलिस को सूचना दी। लेकिन बड़ा हादसा है देर रात का, जिसमें पांच लोग थे, जिसमें बाइक सवार, जिसमें से 3 लोग मौके पर ही उनकी मौत हो गई। 2 लोगों को उपचार के लिए जिला अस्पताल भेजा गया, जिसमें से एक बच्चा है, एक महिला है और एक पुरुष है। हालांकि जिस तरह से ये ड्रिंकिंग ड्राइव के जो मामले लगातार देखने को मिल रहे हैं, कहीं ना कहीं अभी तक जो देखने को मिल रहे थे आम लोगों के लिए देखने में, हालांकि जो जान बचाने वाला एक एम्बुलेंस है, एम्बुलेंस ड्राइवर है, अगर वो भी नशे की हालत में चलता है तो किस तरह से लोगों की सुरक्षा होगी और किस तरह से मरीजों की सुरक्षा होगी। तो कहीं ना कहीं ये एक लापरवाही है, बड़ी लापरवाही है, जिस पर लगातार शासन प्रशासन भी निगाह बनाए हुए है। लेकिन जिस तरह से जो 2-3 लोगों की मौके पर मौत हुई है, अब उन लोगों के परिजनों का रो रो का बुरा हाल है। जी।
जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्रवीण।
औरैया में नेशनल हाईवे पर कानपुर की ओर से आ रहे ट्राला ने डंपर में जोरदार टक्कर मार दी, जिसमें ट्राला के पर कच्चे उड़ गए और ड्राइवर पूरी तरह से फंस गया। इसके बाद स्थानीय लोगों की सूचना पर पहुंचे पुलिस ने क्रेन के जरिए ड्राइवर को बाहर निकाला और अस्पताल में भर्ती कराया, जहां पर घायल ड्राइवर का इलाज चल रहा है।
ये रोड साइड एक्सीडेंट है। इमरान इसका नाम है, इमरान खान, 27 साल का है ये। और बेसिक ट्रीटमेंट देने के बाद इसको जहाँ ये जाना चाहे सैफई या हेलट, हायर सेंटर के लिए रेफर किया है।
ये कितने बजे आया, किसके माध्यम से लाया गया?
ये 9 बजे आया है, पुलिस लेके आई है इसको।
अब क्या स्थिति है इसकी इस समय, स्थिति क्या है,
स्थिति चोटें ज़्यादा हैं, गंभीर अवस्था में है, पैर में और मुंह में काफ़ी चोटें आई हैं।
हम ये पटना से भर के आए थे, दिल्ली जा रहे थे।
क्या घटना घटी आज आपके साथ में?
घटना ये घट गई थी, सामने से डिब्बा वाला आ गया था, इसीलिए जगह नहीं थी, इधर में घुसाना पड़ा।
कौन कौन लोग घायल हुए हैं, कौन कौन लोग आपके साथ में थे?
हम दोनों में लगा है बस ज़्यादा।
ये आगे वाला ट्रक खड़ा हुआ था, तो पीछे वाली आई गाड़ी सरिया वाली, उसी ने ठोक दी।
ये घटना कितने बजे की है?
ऐसी होगा 6:30 6:45 का टाइम होगा।
चालक सही है या क्या हुआ फिर? चालक सुरक्षित निकला?
चालक ही तो फंसा हुआ था, कंडक्टर तो मतलब वो नीचे गिरा के वो तो बच गया, ड्राइवर अभी निकला है 10 मिनट पहले।
ठीक। क्या कंडीशन थी ड्राइवर, कंडीशन क्या थी सर?
हाँ, ड्राइवर करने से पैर वैर उसके खराब हो गए।
पुलिस कितनी देर बाद आई?
हाँ, पुलिस हाल तुरंत आई।
पुलिस कितनी देर बाद आई?
और इस खबर में अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता जाहिद हमारे साथ जुड़े। जाहिद, नेशनल हाईवे पर इतना बड़ा हादसा हुआ जिसमें डंपर चालक घायल हो गया है, इसको लेकर और क्या अधिक जानकारी सामने आ रही है?
जी नंदनी, आपको बता दूं कि ये पटना से चलकर दिल्ली की ओर जा रहा था ट्राला, जहीं औरैया के नेशनल हाईवे पर पहुंचता है तो वहीं ऑलरेडी पहले ही से एक वहां पर डंपर खड़ा हुआ था, तो ये अनियंत्रित होकर वहां जाकर घुस जाता है। टक्कर इतनी जोरदार होती है जहां पर वाहन के परखच्चे उड़ जाते हैं। वहीं स्थानीय लोगों की सूचना पर पुलिस को दी जाती है। पुलिस मौके पर पहुंचकर उसको कटर के माध्यम से उसको निकाला जाता है। वहीं किरण के भी माध्यम से काफी प्रयास के बाद उसको निकाल के 50 अस्पताल में भर्ती कराया जाता है, जहां जाकर उसको उपचार कराते हैं। उपचार के बाद उसको सैफई के लिए रेफर किया जाता है।
जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका जाहिद। प्रयागराज के कोरांव थाना क्षेत्र के सिकरो गांव में चुनावी रंजिश को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई, जिसमें कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कोरांव में भर्ती कराया, जहां पर घायलों की हालत गंभीर होने पर जिला अस्पताल के लिए रेफर कर दिया गया। वहीं मौके पर पहुंचे एसपी सौरभ दीक्षित ने मामले की जांच पड़ताल की और तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज करते हुए 4 लोगों को हिरासत में लिया है।
देवरिया जनपद के सदर कोतवाली क्षेत्र में अंसारी रोड के पास सुराना मकान गिरने से 3 लोगों की मौत हो गई, जिसके बाद मौके पर एसडीएम सहित जनपद के आला अधिकारी पहुंचे और रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू करवाया, जिसमें तीनों लोगों को बाहर निकाला गया। बता दें कि मकान काफी पुराना था और बारिश की वजह से ढह गया। फिलहाल पुलिस ने तीनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।
देवरिया के अंसारी रोड पे देर रात 3 बजे भोर में एक पुरानी जर्जर मकान जो सैकड़ों साल पुरानी लग रही है, इसमें वो मकान गिर गई है, जिसमें 3 लोग, दिलीप, उनकी पत्नी और उनकी 2 या 3 साल की एक बच्ची जो दबी हुई है। अभी तक राहत और बचाव कार्य जारी है, रेस्क्यू की टीम लगी हुई है, पुलिस प्रशासन, नगर पालिका की टीम लगी है, लेकिन अभी तक निकाला नहीं जा पाया है। प्रयास किया जा रहा है उनको खोजने का।
एक्सीडेंटली जो है गिर गई है और उसमें उस मकान में रहने वाले 3 व्यक्ति, मतलब दिलीप, उनकी पत्नी और एक छोटी बच्ची, उनको छत गिरने से वो घायल हुए हैं। उन्हें तुरंत पुलिस द्वारा पहुंच के रेस्क्यू किया गया और उन्हें हॉस्पिटल भी पहुंचाया गया है। किस कारण से गिरी है इसके संबंध में एक जांच किया जाएगा और उसके बाद ही निष्कर्ष ये बता पाएंगे आपको किस कारण से ये।
प्रयागराज के पूरा मुफ्ती थाना क्षेत्र में पुलिस और बदमाशों के अवैध हथियार बनाने वाले बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें एक बदमाश पुलिस की गोली लगने से घायल हो गया। वहीं पर पुलिस ने बदमाशों के पास से हथियार बनाने का सामान और बाइक भी बरामद किया। इसके साथ ही पुलिस ने घायल बदमाश को इलाज के लिए भर्ती कराया है।
थाना पूरा मुफ्ती की पुलिस टीम द्वारा केंद्रीय विद्यालय मनोरी के पास चेकिंग की जा रही थी, तभी मुखबिर के द्वारा सूचना दी गई कि यहाँ सरपत्ती के झाड़ों के बीच आग जलाकर कुछ लोगों के द्वारा अवैध शस्त्रों का निर्माण किया जा रहा है, जिसके सूचना पर थाने की टीम तुरंत गाड़ी लेकर वहां से रवाना हुई और यहाँ ईंट का भट्टा है, वहाँ पर इन्होंने गाड़ी खड़ी कर दी, जहाँ से ये टीम पैदल ही चली और ये पास आई तो इन्होंने देखा कि दो लोग आग के पास बैठे हुए हैं और कुछ हथौड़े से कुछ निर्माण कर रहे हैं।
मैनपुरी के बिछवा में पुलिस और सर्विलांस टीम ने मुखबिर की सूचना पर गांजा समेत तस्करी करने वाले 2 सदस्यों को गिरफ्तार किया है। जानकारी के मुताबिक एक कार के एलपीजी सिलेंडर में गांजा भरकर कहीं बेचने जा रहे थे। वहीं गांजा के तस्करों को गिरफ्तार करने वाली टीम को अपर पुलिस अधीक्षक ने पुरस्कार देकर सम्मानित किया। पूरे मामले की जानकारी देते हुए अपर पुलिस अधीक्षक विजयपाल सिंह ने क्या कुछ बताया, जरा सुनिए।
अवैध एवं मादक पदार्थों के से संलिप्त लोगों की गिरफ्तारी और अवैध वस्तुओं की बरामदगी के बारे में अभियान चलाया जा रहा है और बिछुआ पुलिस की टीम लगी हुई थी। क्षेत्राधिकारी भोगांव के नेतृत्व में और एसओ बिछुआ और सर्विलांस की टीम, सर्विलांस प्रभारी और उनकी पूरी टीम, इनके परिश्रम से दो अभियुक्तों की गिरफ्तारी हुई है और उनके पास से 37 किलोग्राम गांजा और एक वैगनार गाड़ी बरामद हुई है।
यूपी के हमीरपुर जिले के मौदहा कोतवाली में हिंदू धर्म एवं देवी देवताओं के विरुद्ध भ्रामक प्रचार प्रसार के आरोप में हिंदुत्ववादी नेताओं ने 3 आरोपियों को पकड़कर पुलिस के हवाले किया। साथ ही पुलिस को तहरीर देकर इस कृत्य में शामिल तमाम साथियों पर कड़ी से कार्रवाई करने की मांग की है। स्थानीय पुलिस ने जानकारी दी है, आरोपी युवक संत कबीर समाज के प्रचारक है। मामले की जांच पड़ताल की जा रही है।
पूरे नगर में गिरोह बना के बिना परमिशन के कुछ लोग धर्म के बारे में, हिंदू धर्म के बारे में आपत्तिजनक टिप्पणियां, पर्चे, किताबें बांट रहे थे। कह रहे थे ईश्वर कुछ नहीं है, सिर्फ बाबा रामपाल ही ईश्वर है और बहुत ही आपत्तिजनक बातें कर रहे हैं। ये सूचना जब हम लोगों के द्वारा आई, हम लोग वहाँ गए, हमने इन्हें रोका तो कह रहे तुम लोग नास्तिक हो, तुम लोग कुछ पता नहीं है, हम लोगों को ही ईश्वर का ज्ञान है और भाग जाओ, नहीं हम ये करेंगे वो करेंगे। इसके बाद हमने प्रशासन को सूचना दी, प्रशासन उनको पकड़ के लाई। 500-500 की करेंसी सबके पास जेब में करेंसी के नोट पकड़े गए हैं, यथावत एप्लीकेशन में लिखा गया है और पुलिस उनको पकड़।
मैनपुरी के बिछवा थाना क्षेत्र के फरदरपुर भनऊ मार्ग पर गांव पास नाका के मार्ग पर 25,000 का इनामी को पुलिस ने मुठभेड़ कर गिरफ्तार किया है। जानकारी के मुताबिक अपराधी अब तक कई चोरी घटनाओं को अंजाम दे चुका है। वहीं पुलिस अधीक्षक ने जानकारी देते हुए बताया कि बिछवा थाना अध्यक्ष अमित सिंह फरदरपुर के समीप वाहन चेकिंग कर रहे थे, तभी एक 25,000 का इनामी चौक पटियाल कासगंज पुलिस के ऊपर फायर करके भागने लगा, जिसके पीछे मतहातों ने दौड़कर नाका पर फायरिंग शुरू कर दी, जिसमें कई राउंड फायरिंग हुई और अपराधी को गिरफ्तार किया गया।
एसओ बिछुआ और सर्विलांस की टीम चेकिंग में थे। चेकिंग के दौरान एक व्यक्ति संदिग्ध आता हुआ दिखा भनऊ रोड पे। जब उसको रोकने की कोशिश की गई तो वो पुलिस के ऊपर फायर करता हुआ भागा। पुलिस ने भी आत्मरक्षार्थ उसके ऊपर गोली चलाई, जिसमें वो घायल हुआ। घायल व्यक्ति का नाम अरमान पुत्र शहादत अली है, जो कासगंज का निवासी है। 25,000 रुपये का इनाम इसके पे बिछवा थाने से था और ये एटा, बदायूं, कासगंज, फतेहगढ़ आदि जनपदों से इसके ऊपर लगभग एक दर्जन मुकदमे में इसके ऊपर हैं।
और इस खबर में अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता अमरजीत हमारे साथ जुड़े हैं। अमरजीत, 25,000 के इनामी बदमाश को गिरफ्तार कर लिया गया है।
जी जी जी
हेलो
जी अमरजीत, 25,000 के इनामी बदमाश को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और इसको लेकर अधिक जानकारी क्या सामने आई है?
ये बहुत पुराना क्रिमिनल है, इस पर कई जिलों में मुकदमा पंजीकृत चला है, 25,000 नामी है ये। चेकिंग के दौरान उसको गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार में मुठभेड़ के दौरान गोली भी इसको लगी हुई है और वहाँ पे मौके पर क्षेत्राधिकारी एसपी साहब वहाँ पर तमाम फोर्स मौजूद रहा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका अमरजीत। फिलहाल के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच।